सनातन धर्म में तुलसी विवाह का विशेष महत्व है। इसे देवशयनी एकादशी और हरि प्रबोधिनी एकादशी भी कहा जाता है। पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि को तुलसी विवाह का आयोजन किया जाता है। इस साल तुलसी विवाह 5 नवंबर 2022 को है। धार्मिक मान्यता के अनुसार इस दिन भगवान विष्णु अपनी योग निद्रा से चार महीने के बाद जागते हैं। पुराणों में वर्णित कथा के अनुसार इस दिन भगवान शालिग्राम का विवाह माता तुलसी से हुआ था। शालिग्राम को विष्णु का एक रूप माना जाता है। देवशयनी एकादशी को शास्त्रों के अनुसार सभी एकादशी तिथि में सर्वश्रेष्ठ माना गया है। कहा जाता है कि इस दिन कुछ विशेष उपाय करने से चंद्र दोष से मुक्ति मिलती है। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि को तुलसी विवाह का आयोजन किया जाता है। इस बार तुलसी विवाह 5 नवंबर 2022 शनिवार को है। द्वादशी तिथि 5 नवंबर को शाम 6 बजे से शुरू होकर 6 नवंबर को शाम 5 बजे समाप्त होगी। तुलसी विवाह का पारण समय दोपहर एक बज के नौ मिनट से दोपहर तीन बजे। तुलसी विवाह कैसे की जाती है, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको एक चौकी पर तुलसी का पौधा रख देना है और उसके बगल में शालिग्राम को स्थापित कर देना है। उसके बाद शालिग्राम के बगल में जल से भरा एक कलश रखे और कलश के ऊपर आम के पांच पत्ते रख दे। अब तुलसी के गमले में चारों तरफ गिर लगाए और वहां पर एक दिया जला दे। उसके बाद शालिग्राम के ऊपर गंगाजल छिके और शालिग्राम का रोड़ी और चंदन से टीका करें। अब तुलसी के गमले के अंदर ही छोटे छोटे गन्ने से मंडप तैयार करें। अब तुलसी को लाल चुनरी उड़ा दें, जो कि सुहाग का प्रतीक है। तुलसी को बिल्कुल दुल्हन की तरह सजा दे। उसके बाद शालिग्राम को चौकी सहित अपने हाथ में उठा ले और तुलसी के चारों ओर सात बार परिक्रमा लगाएं। इसके बाद आरती करें। इतना करने के बाद तुलसी विवाह संपन्न हो जाता है और अब आप तुलसी विवाह के प्रसाद को लोगों में बांट सकते हैं। तुलसी विवाह को शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि जो व्यक्ति तुलसी विवाह करवाता है उसके जिंदगी के सारे कष्ट दूर हो जाती है। तुलसी विवाह कराने वाले पर भगवान हरि का कृपा हमेशा बना रहता है। कृपया लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। Astha Darpan को आपके सहयोग की बहुत ज़रूरत है। धन्यवाद।